जब मैंने तुम्हारी पापा का हाथ थामा था तब से ही मैं भगवान पर भरोसा करने लगी ऐसा क्यों? शादी होने से पहले भगवान पर भरोसा नहीं करती थी भगवान से मनते मांगने की बाद शादी करने वाले बहुत लोग होते हैं लेकिन जो सम्मार देता है और जिद्दकी का मतलब समझाता है ऐसे लोग काफी कम होते हैं तुम्हारे पापा भी उन्हीं लोगों में से एक है हमारी शादी होने के बाद पहली बार मैंने इसी मंदिर में भगवान के सामने हाथ चुड़ा था मेरी उम्रवी मेरे पती को लग जाए यहां आकर मैंने भगवान से प्राथना की थी मम्मी आप पापा से इतना प्यार करती हैं बहुत वो तो मेरी चान है और मुझे तुम मेरे घर का उजाला हो कि मास्टर कब तक इंदिजार करेंगे तुम हमें पहुंचाओगे की नहीं है मैं तो चलने के लिए तैयार हूं लेकरो रास्ता छोड़े तब ना अरे कहां है तेरी दीदी ए वो मेरे दीदी विधी नहीं है तो फिर वो तो मेरी डार्लिंग है क्या हुआ डार्लिंगाज इतना लेड क्यों तुमारे लिए मुझे रोज न्यान्यानाटर करना बढ़ता है त्राइवर चलो गाड़ी बढ़ाओ जब कर अपना मुँ बन कर तुम्हारे हिम्मत कैसे हुई तुम अपने आपको समझते क्या हो तुम्हें पूछने वाला कोई नहीं है देखो शरा मैं चिलाया जा रही हूँ और तुम मंतर कर तुम minhakar çुपचा खड़े हो बता मुझे मैं तुम से बाद कर रही हूँ तुम ऐसे किया है क्या है यह?" मैं तुम्हारा अच्छे से खियाल रगती हूँ तुम ऐसे करते हो तुम्हें जरह भी अकल नहीं है क्या? तुम्हारी तु मैं तुम्हें सिधा करके ही रहूंगी आज तुम्हें इस घर को छोड़के चले जाओ मेरे मम्मी पापा इस दुकान से उस दुकान से तुम्हें पसंद करके यहां अपने घर लेकर आए मेरे पापा के पैर को काटोगे तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत कहा से आई यहां रहनी के जर्वत निकला यहां से दुपारा मेरे घर में तुम आए ना तो छोड़ोंगी नेई बिचारे दर्द हो रहा है पापा के पैर को काटा इसलिए मैंने मारा सारी तुम कितने प्यारे हो पापा के पैर को मत काटना हां हां तुम्हारे पास काटने के लिए तुम भी नहीं है अगर पहले बताते मुझे तो पिटाई नहीं होती हमारे पूरे घर की देखवाल करते हो सारी यार सारी कि यहीं है कि यहीं है वो पांच लाख रुपए यह उसके एजुकेशन के लिए इस बॉंड के मैच्वर होने पर पंद्रा लाख मिलेंगे यह उसके शादी के लिए क्या है यह शनीवार आते ही आपका हिसाब केताब शुरू हो जाता है हाँ तो जिन्दगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती देखो बच्चों के भविश्य के बारे में अगर पहले से नहीं सोचेंगे तो जिन्दगी कैसे चलेगी पी एफ तो हमारे लिए काफी है ना फेर जिन् सल्वो मेरी एक छोटी सी खुआईश है मैंने क्या सोचा है मेरी इस छोटी सी बेटी की बेटी के कानों में गोल-गोल कुंडल पहना कर ठीक किसी गुडिया की तरह अपने कंधे पर बैठा कर पूरे शहर में गुबाता फिरूं अरे ऐसे क्यों देख रही हो वो तुम क्या सोच रही हो मैंने नहीं पूछा इसलिए अरे छोड़ो ना हमारी शादी हुई तब से लेकर आज तक मैंने तुमसे पूछे बिना कुछ किया है क्या मुझे और क्या चाहिए जी आप है ना शान्ती हम अपने बच्चों से जितना प्यार करते हैं वो उससे भी ज्यादा हमें प्यार करें बस हम यही तो चाहते हैं यह बिस्किट चॉकलेट यह चाहिए वो चाहिए यह सब तो ठीक है लेकिन हमें उनके मन की इच्छा को कभी भी तोड़ना नहीं चाहिए उन्हें अगर हम से छोटी सी भी तकलीफ होती है तो फिर हमें तकलीफ है मैं सोचता हूँ कि माबाप का फर्ज यही है आप यहां बैठकर बच्चे उनकी आशाएं और उसके बारे में सोच रहे हैं और वो है कि छोटे बच्चों के साथ खेलने में मगन है खेलने दो ना वो नहीं खेलेंगी तो क्या हम खेलेंगे और सुनो खेलने वाले को कभी भी रोकना नहीं चाहिए तो क्या करना चाहिए उससे रोकने वाला आएगा ना झाला नहीं खेला आएगा उर में और में खेलने लुशा的 में झाला आएगा याइएं तो की तो कि तो को क्याए्गा प्रती बचह बच्प़गा झाला जाला आएगा बच्व़गा झाला येस याँ अरे बाई गेम खेलने वाले से जयदा टेंशन तो देखने वालो की होती है लेकिन तुम तो इतने कॉन्फिडेंट में लग रहे थे कार्टेक हम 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 यस डाइड मिस्टर मोहंदास पाल सी बिलो मेरे नए प्रत्योगी और अल्सो माई वेल विशर हाई इस माई प्लेजर प्लेजर इस माइन मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना है लेकिन आज तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई मारे बेटे को अच्छा खेलते हुए देखकर इसके उपर दाव लगाना चाहिए कोई घोड़ा दोड़ता है इसलिए दाव नहीं लगाया जाता है सर दाव तो उस पर लगाया जाता है जो घोड़ा जीतने वाला होता है दोडने वाले घोड़े का एक मातर लक्ष जीतना होता है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता यूर सन इस मोर अम्बिशियस थन यू हाहा Okay, I'll make a move मिलते हैं Anyways, thanks for your compliment Welcome Bye Kartik, Kartik, Kartik Kartik, Kartik, Kartik Kartik, Kartik Kartik, Kartik, Kartik Yes Any regards? I want to say something to you I love you Thank you So, first we should have something to do Today I thought you should make friends So, I made it That's the same Love is also like that You should also feel that You see And you talk about it And you talk about it Then you know that Love is in the heart When will that happen? What will that happen? The love of your heart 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 Yes, sir Yes, sir Okay, sir Okay, sir Okay, sir Oh Dad, I'm going to office Oh, sorry Kartik I'm going to airport Dad? Going abroad? Yes, Kartik We've started the new company We've started the board meeting So, I'm going to the board meeting Dad You've forgotten You've forgotten Today, my mother's mother You will have to do it You've forgotten You've forgotten The manager uncle He gave me the phone Dad Oh, sorry Sorry, Kartik You've forgotten You've forgotten You've forgotten You've forgotten You've forgotten You've forgotten Okay? Don't miss Yes, Dad She was the best mom Sorry I too miss you, son Okay, Dad I'm going to go Bye Bye Manager, sir The program is here You told me I've told you Oh, I've told you I've told you I don't know Who told you I'm going to sleep I'm going to sleep I'm going to eat so good The food is poor It's a weird people Who are here Look at them Malik's photo Malik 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 Hey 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 Hey, boy, stay set some crap on me Again. geeky came over आपको बदाता हूं मैं अपनी कार लेकर आ रहा था ओ प्रूawk अपनी कार्णित अपनी कार्णित है क्या कि विधे विधे भी तऱ्ूर कि विधे और भी कि विधे रहा हूं 녹 एक। एक। ऑक। ऑ एक। एक। घखक। चोल रड़ चोल छोल ब बाहम भ ज बह दो कि बज बढऄ चल आखे है मुझे से शर्ट लगाया था ना कि मैं घर से यहां पांच मिनट में नहीं पहुंच सकती, कैसा लगा, चलो चलो सबको आइस क्रम खिला, ठीक एदिला देता हूँ, मुझे बनीला फ्लेवर, मुझे करन, मुझे चाकले, मुझे पिस्टा, और इंग स्टेक, और तुमे, मुझ यह फैमिली पैक चाहिए, चलो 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 राइस्पिन खारेंगे, चीटी चीट गई, चागर हाल गया, चीटी चीट गई, चीट गई एक लड़की को पानी में दो मिनिट रोग करनी रख सते थे, अपनी शकल तो देखो, तुझे तो मैं निकल यहां से, तुम जैसे लड़के लोग सिर्फ बाते ही बना सकते हो, कुछ कर नहीं सकते हो, पानी में डूब जा, मेरे मन में एक सवाल उठ रहा है, सवाल यह है, मन मैंने लड़कियों को उसके बालों में चमेली या मोगरा का फूल लगाते देखा है, लेकिन लड़कों को मैंने कमल का फूल लगाते कभी नहीं देखा है, वैसे भी तुमें आर्किट का फूल पसंद है, हाँ बिल्कुल यार, लड़कियां लड़कों को एक कांधे की तरह इस्तिमाल करती हैं और लड़के लड़कियों के लिए ताज महल बना देते हैं अगर तुम जैसे लड़कों को कोई लड़की कान में फूल लगा देगी ना तो तुम जैसे लोग अपने आपको नसीब आले समझ कर उसके पूजा करने लगते हो क्यों मैं बेलकुल सही कह रहा आज के दिन तुम्हारे आने के लिए हम लोग तुम्हारा 360 दिन राह देखते रहते हैं इतने दिनों बाद आते हो और चले जाते हो तुम से फिर कम मुलाकात होगी यही राह देखते रहते हैं कोई बात नहीं बेटा तुम्हें यहां का बाता वरन पसंद नहीं है यह मां की यादें बसी हुई है और उन यादों में मैं अपनी मां को गवाँ चुका हूँ ये बात मुझे सुई की तरह चुपती है मेरे मां नहीं है ये मुझे कभी फीली नहीं हुआ अंकल अरे आप खाना खाईए ना कि दीदी तुमने जो शर्ट जीती बिल्कुल मज़ा आ गया हां और टाइगर के घर का खाना तो बहुत ही टेस्टी था अगली बार सब लो थोड़ा जादा खाना लेकर आना यहां देखो क्या मिला फूल कुम कुम हल्दी यह सब यहां कैसे आया तुम जैसे लड़किया फूल कुम कुम हल्दी वगरा सब भूल चुकियों इसे तुम जैसे लड़कियों को याद इलाने के लिए भगवान कभी कभी पानी में यह सब चीज़े भाहा देते हैं तुम जो यहां से अहां दीदी पता नहीं यह सब चीज़े गहां से आई है आप कुम कुम क्यों लगा रही हो जो बे हो जिसने भी बहाया हो लेकिन एक लड़की के लिए हल्दी कुम कुम हूल यह सब चीज़े बहुत माइने रखते हैं बताओ कैसे लग रही हो बहुत देखो मंगल सुत्र दीदी फेक दो उसे जो मिलता ही उसे फेकते हैं क्या भला फिर इसका क्या करूं मैं और चार-पाच सार रख लोगी तो रख लूगी तो मैं ही तुम्हें पिरा दूंगा तेरी तो पाधाव चली काधा चली चली चलो बाधो किया बात है आज तो बड़ी खुश नजर आ रहे हैं आज मैं खुश हूँ तुम्हें कैसे पता चला जब बहुत खुश होते हैं तब मुझे यहां लेकर आते हैं कि यह जगे हमारे सुख की दुख की साक्षी है अच्छा यह सब छोड़िये पहले बताए कि मुझे यहां लाए क्यों है आखें बंद करो बताए और जब तक मैं न कहूं खोलना मत अब खोलो अब खोलो अब खोलो अब खोलो हाँ क्या पापा आपकी पत्नी तो बहुत खुश लग रही है यह तो बहुत छोटे हैं मुझे नहीं आएगा पापा यह तुम्हारे लिए नहीं है मेरे लिए नहीं है तुम्हारे बैटी के बैटी करें और आपवला है कि आपकी बेटी की शादी से पहले में हो ये क्या बिल्कुल दूलन की तरहे कुमकूम हल्दी और फूर लगाकर आई हो ओ ये सब मेरी ना बस में सो गए थी तो मैं कॉलेस बंग करके बहुत सारा मीठा खाके पानी पीने के लादे पे गई थी ये से मुझे पानी में बहते हुए मिला भगवान जी का प्रसाद समझ के मैंने ये सब लगा लिया ममी मुझे इन सब के साथ मंगल सुत्र भी मिला मंगल सुत्र हाँ तो तुमने उसका क्या किया फेग दिया क्या नहीं नदी के पास जो पेड है ना उसमें बान दिया कार्तिक कल सुबह तुम्हें निकलने के लिए दूसरी गाड़ी का इंतिजाम क नो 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 मैं अपने डालीं को छोड़ कर नहीं जाओंगा अंकल मैं अपनी खुदी रिपरिंग करके ले जाओंगा कार्थिक आज मुझे बहुत खुशी मैसुस हो रही है क्यों अंकल मैं कहीं जा रहा हूं इसलिए चिछी इस बार तुम दो दिनों के लिए यहां रुक बगल में वो पुल दिख रहा है उसमें उटा कर फेंग दू क्या तुझे जिसकी वज़े से मेरी डार्लिंग आड़ी डैमेज हुए और जो मुझे कान में फूल लगा कर चलेगे उसे थैंक्स केने के लिए बूल रहा है नहीं हो सकता है अच्छा वो अच्छा वो है वह वह आकर गर्याज के माली के पूछेगा तो बता देना माली गारी का पार्स लेने किया है तो मैं चुप जाता हूँ All-in-one mechanical garage Dr. Manju M.B. Oh Hi, I'm Parthik मेरा नाम लोकेश है, लेकिन प्यार से मुझे लोग बुल्ली बुलाते हैं. क्या केगर बुलाते हैं? बुल्ली? बुल्ली? या. तुम वो... ये सो मेरा ही है. बुल्ली? हा? ये डॉक्टरजानी कहा है? वो अभी शेहर में जा चुके हैं. नाई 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 अभी वो नीची नीची गुश चुके हैं ओहो पार्ट लानी के लिए शहर में गए हुए है हाँ वो शहर में गए है कितना भी समझाद अपनी जुबान प्लाकार नहीं लगाता है मुरली हाँ तुम्हारा जो मैकनिक है, वह यहां का मालिक है कि वरकर है? अच्या तो तुम्हें भी ढॉट हो रहा है, वह हमें मालिक की तर नहीं लगता है इक्जाक्लियो, उसे देख्कर लगता नहीं है कि वह मालिक है तो फिर केसे दीखे practically? तो उसे देख कर तो ऐसा लगता है क्या लगता है क्या दॉक्षर साब रहा है इसंने तो बता है कि तूम पार्ट लाने के लिए शेर में लो पार्स अब्जर्वेशन में है गाड़ी अब्जर्वेशन में यह मैं कह रहा था अब्जर्वेशन में नाई गरूजी जैसे होस्पीटल में पेशेंट को बढ़ती करके डॉक्टर अब्जर्वेशन में रखता है ना उसी तरह गाड़ी को मैं भी अपने अब्जर्वेशन म मैं कहकर मुझे कहाणी मत सुना। मेरी गाड़ी आदे गंटे में तयार करो। अब क्या है? आप कह रहे थे कि मैं मालिक की तरह नहीं दिखता हूँ. तो फिर मैं कैसे दिखता हूँ? जाने दो छोड़े. बता यह नवास, बता यह नवास. मताओ! बताना ये पड़ेगा? बताओ अनु तुम ना.. मालिक की थारा नई लग्थेयो तो कैसा दिखता हूँ ब्रोकर की थारा लग्थेयो ब्रोकर मिज्ट्य ब्रोकर मिज्ट्य अरी ये कोन भुल रहा है? ये रुचो समाण के गिर्णा नहीं बच्चो दार्लिंग वो सामने से ही आ रहा है और ऐसा लग रहे हमें ही खुर रहा है उसके कान में जो तुम फूल लगाए थी ना ऐसा लगते है उसका गुस्सा अभी भी है उसे उससे उठाने के लिए तुम लोग अपनी कमर कसलो एकदम चौकन नहीं रहना हां मुझे नहीं उसे अगर कोई बात हो गई तो मैं उसे मारूंगी यह मुझे नहीं पता तुम लोग मेरी तरफ ही रहना हां हुँ अजय क्रूम अ करें Arenda समभाल के जर्द देख कर चलो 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 चलते हैं करो अंकल हाथ दीजिये खा खा के केंडे की तरह हो गया चल बढ़ जा अच्छा ए हंसा बाहरे गए दीदी उसके घर गई थी ताला लगा हुवा था लगतेदें बाहर गई है ओ अच्छा जलो जलो आओ जल्ली जल्ली जलो निकलने वाली है गाड़ी आराओ आराओ गाड़ी बढ़ाओ जलो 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 यड़ी जलो ऑ Sicher Gleichि हमसा आगली हमसा आगली हमसा आगली है यांगाई जलो का इब राओ तिए पर बढ़ेगा अरे यह सामने से कहाँ सा गया काड़ी मैने रिपयर किया नहीं अभी यो बढ़ केगा अभी तकी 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 यह ब्रोकर जार्ण एक्स्जोज में एक्सशोज में डॉक्टर मेकैनिक मांझा अचा हो अचा वह सब ठीक है यह लेकिन मेकेनिकी गाडी खरब हो गई क्या का? डॉक्टर कभी बीमार नहीं पड़ता होता है ना लेकिन पेशेंट कोई डॉक्टर नहीं बनना चाहिए ऐसी बात नहीं है लेकिन जब देखो तब तुम पानी में भीग के आते हो है पात क्या है जब देखु तब आकाश से मेरे ऊपर अम्रुत्य टपकता है ता मतलब जूट बोला है ये जूट बोला है ये एक नंबर का कभिना है तूट जब देखो मों खोलती है अच्छा वो सब डीग है आज कपड़े पगरा ज़ाड जूड कर कहा जा रहे हूं सॉरी आज मैं हवाओ में लुफ्त उठा रहा हूं किसे से प्यार हो गया क्या मुझे भी ऐसा ही लगता है कल मैं गाड़ी वाच कर रहा था वो मुझे देखते हुए आई और एक दिन ची बेवडा ऐसा बोली मुझे बेवडा शबसुन कर मेरा दिल खोशी से जूम उठा इसल यादों में खोते हुए जा रहा था सार सर आम एक्स्ट्रीम सॉरी सर अटेंशर मतलो सर गाड़ी शाम तक रिपैर हो की मिल जाएगी बैं गैरेंटी देता हूं सर गाड़ी जल्दी से रिपैर कर आपको देदूगा सर कूल कूल आराम से यार शांती से काम कर तुम अभी अ से ज़रूरी कोई चीज नहीं होती तेक यूर ओन स्वीट टाइम यह तो कहीं और जा रहा है यह कहीं गड़े में ना गिर जाए गिर गया हूं किसी के प्यार में हाँ तो टल कल फ्यूजन में साथ खेलो ना खेलते खेलते बाल मुझे दो मुझे पकेड लेलो ना बच्चे लोग हाई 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 लो टुस मैं तुमने मुझे अपना नाम नहीं बताया हंसा हंसा यह यह आग ही हो आया हाई फ्रेंट्स अब है मैं भी तुम्हारे साथ खेल सकता हूं क्या है हम आख तुम सब वाजा कर खेलो एं तुम भी वाजाओ किसके लिए हो कुछ नहीं बस ऐसी साइकल की तरह क्या देख रहे हो साइकल चलाने आती है क्या नहीं सर साइकल चलाना सिखाओ यह क्या करने जा रहा है जलो नीचे उतरो आप पहले हां पैटल उसके बाद तुम सेट बेटना यह थोड़ा ज्यादा ओ रहा है अभी अगर तुम्हारा गुरू और तुम मेरे शिश्य हो तो नहीं पहले गुरू जी बताए मुछे क्या करना पहले क्वेकल की बीच में नहीं नहीं टालो ठीक हां घ्यान कर बालेश ब्रबर रहां हुट अप चला-चला कर जो तक चला चला बखना है के बालेशा से रखो कराम हैं नहीं संभाल कर जादा लेफ था दो राइन्स वाज सब्सक्राइब अरे यार ममी अरह पापा क्या हुआ चूट लग गई हो कितना फूर निकल रहा है तुमें सैकल जलाने नहीं आती किया रहा था नहीं आती है मैं इसे सिका रहा था मैं जो कह रहा था वो इसे समझ में नहीं है थोड़ा गृपिंग पावर गम है हम जा कर हाथ की सफाई करके मां से कहना मारम लगा दे ऐहां चलो हाँ ठीक है चलो अर्य हां तुम ही आ क्या कर रहे हो वह मैं तुम यह देने के लिए यहां तक आये थे ट्राइगर इससे बताओ तो इस मौसम में जल्दी कैसे ठीक होगा जीदी मेरे पास एक सूपर ट्रीटमेंटे बताओ क्या हाँ बताओ ए घर पर जाकर इसके अंदर ये कर देना समझे क्या हाँ घाव जादा जल्दी ठीक होगा मैं जैसे कह रहा हूं वैसे ही करना थीक है क्या बताया ये तुमारे समझ में याएगा चलो जीदी हूं थैंक्स टाइगर हाँ अप्रे चलिए चलिए जल्दी चलिए देर मत करो आए बेंजी देर क्यों लगा रही है इतना आए क्या देख रही है चलिए हुआ है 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 लोटस्माइब आर एफ यू सुनो दीदी वो तुमेही के रहा है हां थांक्स मुझे ट्रीटमेंट देने के लिए लेकिन कुछ भी बोलो तुम्हारा हाथ नम बहुत अच्छा है हर जगा ऐसा गिरते पढ़ते रहोगे तो मैं तुम्हारा इलाज नहीं करूगी बता दो उसे हलो मैं हर जगा गिरने वाला नहीं हूँ बता दो टाइकर उसे एक्स्क्यूज मी या या यू गो अएड गिमी फाइल सर हलो हाई डाड हाई कार्तिक डाड, मीटिंग ऐसी चल रही है फेंटास्टिक मा के कारिकरम के लिए एक दिन के लिए गए थे और इतने दिन रुख गए कोई खास बात है क्या डाड वो एक्चुली एए कोई एक्साइटिंग न्यूज येस डाड आइम इन लव वाट डाड कुछ नहीं एए तुम क्या कह रहे हूँ फिर से कहो फिर से बोलो डाड आइम इन लव मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा लेकिन इस काम के लिए तुमने बहुत देर कर दी कम से कम अब तो प्यार करने के बारे में सोचा तुमने गो आइड मैन थैंक यू डाइड थैंक यू आइम इन लव वू कॉस्ट अच्छा क्या होगा संबल के संबल के संबल के वह सीधे मेरे सामने आगया और मैं ध्यान नहीं दे पाया आइक्सिलेटर पर रेक्के चलाना चाहिए पत्थर पर रेक्के चला रहा है सार इस एक्सिडेंट के बाद मुझे लगा कि आप बचो गई ही नहीं पर आपके गाड़ी कहा है सार गाड़ी वो यहीं गई होगी मैं देखता हूँ अच्छा आपको चक्करवकर तो नहीं आ रहे है ना जस्ट मिस हो गए जहां गाड़ी है वहां अगर आप होते तो आप बस्ते ही नहीं सार अंकल लगता चोट बहुत गहरी है होस्पिटल चलते हैं जादा चोट नहीं बेटा खरूंची है मंजो मेरी काड़ी में फस्टेट अच्छा ज़रा लेकर आपका यहां देखिया अंकल कितना खून बहरा है अपका रहने दोना बेटा थोड़ा साही तो है अंकल एक अनाथी मापब की कीमत समझ सकता है और दो बून खून की कीमत क्या होती है यह मरते वे इंसान कोई पता है अरे जल्दी आना आ आरा आरा आ पूरा बॉक्स कहा पर है तुम इस बॉटल की दवा लगाओ मैं लेके आता हूं एक मिनिदा अंकल थोड़ा सा जिलेगा एक मिनिदा आ निकल निकल यह पकड़ अंकल भगवान के पास शमा होती है और खून में प्यार होता है उस प्यार भरी खून को हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए अंकल अंकल अभी सिर्फ बैंडिल लगा रहा हूं लेकिन हलके में मत लेना घर जाती है अच्छे से ट्रीटमेंट करवा लेना ओके ओके थैंक यू पिटा अंकल चली मैं आपको ड्रॉप करेंगा अरे नहीं नहीं कोई बात नहीं अंकल अगर आपके गाड़ी में कुछ भी बचा होगा तो मैं अपने हॉस्पिटल ले जाऊँगा उसके बाद वहां ट्रीटमेंट करके गाड़ी वापको वापस कर दूँगा चिंता मत करो यह थोड़ा सा ऐसा ही है ओके ओके थैंक यू पापा क्या हुआ पापा अरे कुछ नहीं बेटा एक चोटा सा एक्सिडेंट हो गया एक्सिडेंट हाँ वो हाँ बेटा रोड से आ रहे थे तभी इनके सामने ट्रक आ गई और उस ट्रक वाले को बचाने की चकल में इनकी यहालत हो गई कह रहे हैं कि वहां के दो लड़को कि इनकी मदद की स्कूटर का है कह तो रहे हैं कि स्कूटर नहीं घड़े में गिर गई चोड़ो ना मेटा हो जाता है स्कूटर तो एकदम कबाड हो गया उन लड़कों ने मुझे उठा कर फर्स्ट एड़ की और स्कूटर को गेराज लेकर गए जिसने आपके हेल्प की हो बहुत ही कंजू से अथा लगता है ऐसे कहीं पट्ती लगाता है क्या अरे उन्हें में हेल्प की ना पाए है क्या अरे अब ठीक है मैंने पोज दिया नहीं तो घंदा हो जाता मैं तुझे पगार देता हो तो इस रेंज का कपड़ा पहनता अगर मैं तुझे पगार नहीं दूतो तो मैं इससे बड़े गेराज का मालिक होता और बड़ी से बड़ी कार में आता पुल्ली मुझे तुम्हारी ये बात पसांत आई अगर तुम बड़े से गेराज के मालिक होगे तुम наit तुमेर साथ कैसे बड़ताव करोगे आपके साथ मे declar up करवा क्लीनिग करवाता है मजा करता है, मजा करता है मरु गृण देखो, इस गाड़ी का माली कभी आने वाल है और उसके हाथे ही ना ये बेल उसके हाथ में दे दिना हाँ, ये दो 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 बिल है एक बिल गाड़ी रिपेयर करने का दूसरा बिल उससे यहां लाने का, आके ही वो चेक देगा, जाके बैंक में डाल देना, समझा? हाँ, चेक? अगर चेक के बजाए कैच दिया तो, मैं उसमें से पैसे बच्चा कर गाव में जाकर आराम से सेटल हो जाओंगा, कहां में इस पोपट के पास फस गया? त्यारे, पैसे बच्चा का ख्याल अपने मन से निकाल दे, बिना पैसे लिए अगर तु काम करता रहेगा, एक दिन ऐसा है कि तीरे लाइफ ग्रैंड मैं बना दूँगा, और अमूल जैसे सफेद लड़की के साथ तेरी शादी करवा दूगा, हाँ, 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 आप मेरी शादी करवा दे, हाँ, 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 अपनी शादी तो होती नहीं, मेरी शादी करने चलाया, हाँ, हाँ, उसकी शादी से तेरा कोई सम्मंध नहीं है, हाँ, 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 बस्ट बस्ट क्या रहे बुल्ये सार बिल हां हां मैंकेनेक मंचु साथ गाड़ी फुल रेडी हो गई ना पानी आधा होगा तो गाड़ी चलेगी क्या सर फुल उने कब बल लगता है सुवह आपकी रहा देखते हुए गाड़ी के अंदर सो रहा था सर पता चल रहा है नमस्ते अंकल नमस्ते कैसे हो आपका जख्म तो भर गया ना हां बिलकुल आप अपनी गाड़ी ढूड रहे हैं सेर आप गाड़ी के पार्ट्स ढूड के मैं परिशान हो गया हूं फुल को म स्टेज में है रिकवरी का कोई चांस नहीं है आप गाड़ी के आशा करना छोड़ दीजे सर अब यह अब यह गाड़ी नहीं बनीगी क्या बड़ी मुश्किल है सर आप कबाड़ में बेचने के लिए कह रहा हूं पता इस गाड़ी ने मेरा कितने सालों तक साथ दिया है यह तुम लोगों को कैसे पता होगा नहीं सारे सर अंकल आप इतने सेंटिमेंटल क्यों हो रहे हो अंकल इसमें भी तो जान है ना कि किसी भी तर है इस गाड़ी को ठीक कर दो ना प्लीज किसी तर है कर दो कर दो हलो मुझे इस सब पसंद रही है हलो मैं तुम से बात कर रही हूं हम अगे जाने वाले को पीछे से आवस देकर यह क्यों कह रही है कि मेरे पीछे पीछे क्यों आरे हो तुम्हारी अकल ठीकाने पर है ना और उस पर भी चाहे रोड हो या फिर लाइफ हो हर किसी को किसी के आगिया पीछे चलना ही पड़ता है तुम ज्यादा स्मार्ट बने की कोशिश मत करो यह कॉलेज है उस वक्त तुम्हें चोट लगी थी इसलिए मैंने फुक लगाई दूर से भागते हुए आय थी इसलिए मैंने पानी पिलाई और गेजने से तुम्हें च है लेकिन जो सुन्दर सी लड़कियां होती है वो उनकी प्रॉब्लम है लेकिन तुम क्यों अटेंचन ले रही हो है मतला तुम अपने आपको एक खूबसूरत लड़की समझती हो क्या ओ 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 इतनी बड़ी घलत फैमिय में हो तुम यहार इसलिए मैं तु मैं तो इसलिए आया था कि मुझे इस कॉलेज में कोई सुन्दर सी लड़की मिल जाएगी लेकिन तुम कंफ्यूस मत हो ना देखो तुम अपने आपको बहुती सुन्दर समझने लगी हो ना हेई यह तुम्हारे घर में अगर आई ना हो तो एक बार अपनी शकल जरूर देख लेना उसमें तुम कैसी दिखते हो पता है क्या तुम्हें यह गंगा और काविरी नदी का काला कीचड एक साथ मिलाकर दीवार पर मारने पर जो जित्र बन जाता है ना वैजी लगती हो त है तो जो चहरा बनेगा ना वो तुम्हारा असली चहरा है क्या सोच रही हो कि मैं तुम्हें वालो करूंगा अच्छा मेरी एक रिक्वेस्ट है मेरा नाम है कार्तिक और मेरी उम्र प्यार करने लाइक हो गई है हाइट है 5.11 इंचिस और वेट है लगबग 50 किलो या 37 किलो ज्यादा भी हो सकता है और रंग है बिजली की तरह एकडम सफिद और पेट पालने के लिए मैं एक बिजनिस खोल के रखा है फिर से कंफ्यूज मत होना यह सब मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूं इसका मतलब मेरी योग्यता के अनुसार कोई क्यूट सी लड़की ब्यूड उसने मुझे समझ क्या रखा है मैं उसे नहीं छोड़ूंगी तुम लग बताओ मैं सुंदर नहीं हूं क्या मेरे घर पर आईना नहीं है ए मैं यह चिला रही हूं और तुम लग चुप्चा बैठो पूछो के नहीं क्या बात है कानिया सच होती है हम उसमें असा क्यों है क् तो फिर सब ठीक से समझाओ ना जरा मुझे अच्छे से देख के बताओ ना क्या मैं डेखने में सुंदर नहीं हो गया दीदी तुम हमारी गाव की हिरोईन हो यह थोड़ा ज्यादा हो गया अरे नहीं वो मुझसे कहता है गंगा और कावेरी की काली मिटी की किचर दोनों को एसे अच्छे से मिला के उसकी लेप बना के ऐसे दीवार पे जोर से मारो के ना तो दीवार पे जो चितर बनेगा वैसी लगती हूं मैं क्या उसने तुम्हे ऐसा कहा अब तुम्हे उसे देखना ही पड़ेगा यह सब को मुझ पर छोड़ दो दीदी इस बार तो तो तुम में फेल हो जाओगी ऐसा क्यों और नहीं तो क्या कावेरी और गंगा की मिट्टी का क्या मतलब होता है तुम्हें पता है क्या तुम्हें थोड़ा भी सेंस नहीं है कैसे पास होगी तुम्हां और नहीं तो क्या यह सब तो प्रकृति का नाम है और आपको तो कुछ पता ही ही प्रकृति का मतलब और थोती है ना अधीं प्रकृति हमेशा सुंधर ही होती है और आप के सुंधरता को उसने प्रकृति के जर्य साज़ा है अधिकी बद्धी कुट्ण जली जली मेटी जलो जलो गाली प्राव लगता है किसी को ढूंड रही हूं मैं किसी ढूंडूंगी और किसे तुम्हे ही तो कह रहा हूं क्या मैं मैं किसी कवला क्यों ढूंडूंगी इसका मतलब तुम मुझे ही ढूंड रही थी तुम्हें तुम्हें मैं क्यों ढूंडूं वो भी मैं तुमको ही हीरो हो क्या सभी ल लगता क्या। खर जाकर आईने में अच्छे से शकल देख लेना आने में तो वो शकल देखते हैं bin Seag 데 abd बाते बनाने में कम नहीं हो लगता है मैं ही पागल हो गई हूं जो तुम से बात कर रही थीक है अब हम अपनी बात पर आते हैं. अपनी बात पर? कौन सी अपनी बात? मैंने कल अपना बायोड़ेटा देते हुए अपने लिए क्यूट सी लड़की ढूनने के लिए काया था ना? हलो तुमने मुझे क्या समझ लिया मैं तुम्हारे लिये हिए लड़की धूँद कर ला ओओ कूल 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 तो तुम मेरे लिए कूल सी लड़की धूद कर नहीं ला सकती हो जाने दो छोड़ो दो कम से कम तुम अपनी तरह कोई बिकार सी, एकदम जाया हो चुकी लडकी तो ढून कर ला दो, क्या का, लडकी मेरी तरह बिकार रहेगी तो भी चलेगा, उबर तुम जैसे लड़के के लिए, तुम कहो तो सच बताऊं मैं, कि तू मुझे कैसे दिखते हो, कैसा लगता हूँ, हाँ, तुम्हें मैसूर प ऐसे दाए मुड़ोगे तो वहाँ पे तुम्हें एक मोर, चिडिया, शेर, ये सब दिखाई दिंगे. और वहाँ से अगर तुम बाए जाओगे, तो वहाँ पे बहुत सारे लाइन से पिंजरे लगे हैं. वहाँ पे कौन से में? एक, दो, तीन, चार. हाँ, वहाँ चौथे पिंजरे में एक बहुत बड़ा सा बंदर है, जो मुशी की तरह दिखते हो. करेक्ट बोला, उसी जू में, उसी लाइन में आठवे नंबर में, पिंजरे में एक बंदर याँ भी है, और वह उस बंदर को कब से बाहों में भर लेती है, यह तुमने देखाई गया, अरे, तुम्हारी तरह, चार, वह तुम्हारी तरह है, आज मिलेगा ना, तुसे नही छोड़ूंगी, हालो, हालो, मिस्टर, तुमने मुझे क्या समझ रखा है, कुछ भी करोगे, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, मैं कब से देख रही हूं तुम्हें, जहां जाती हो, मेरा पीछा करते हो, कॉल इस तक पहुच गया है, मुझे गंगा के मित्टी भी कहते हो क्यूर सी लड़की ढूंड कर ला दो, यह भी कहते हो, कहते हो तुम्हारी तरह बिकार होगी, तो भी चलेगा, मुझे तुमने क्या समझ रखा है, बताओ I love you तुम जो कह रहे थे, वो सच है क्या? यह प्यार जूटा प्यार नहीं है दीपो, क्या हुआ बेटा, नीन नहीं आ रही क्या? हां, सर में दर्थ हो रहा है ऐसी कोई बात नहीं मा, पता नहीं क्यों नीन नहीं आ रही है, बस जब तु मेरे पेट में थी, तब तु सोई है, या जाग रही है, तुझे भूग लगी है, कोई तकलीफ तो नहीं हर बात का पता रहता था, अब तो तु मेरे आँखों के सामने है, तो मुझे पता नहीं चलेगा, क्या? कोई बात नहीं है मा, तुम जाके सोजाओ मन में कोई बात चल रही हो, तु आँखों में नीन कैसे आएगी? क्या हुआ बेटी? बुखार है क्या? तब यह ठीक है ना? कुछ नहीं हुआ पापा चलो अबी सोजाओ, सोजाओ, हे चलो सोजाओ क्या बात है बेटी? मैं आपसे एक बात पूछ हूँ क्या पापा? पूछ हूँ? यह आज पहली बार ऐसे बात क्यूं कर रही है? तुम इसे कुछ पिलाना भूल तो नहीं कही? मैंने तो इसे सब कुछ पिला दिया था अपनी तरफ से बेटी, मुझे बताना क्या पूछना चाहती है? जल्दी पूछना, दिल जोर से धड़क राए. पूछना बेटी, चल पूछ. आप दोनों की शादी प्यार में पढ़ने की बाद हुई थी, ना? इसकी साक्षी तुम हो. क्या बात है, बेटा? हम अपने प्यार को मिला लेते हैं. हरे, क्या मिला लेते हैं? हम तीनों में प्यार मिलाने की बात कहा से आ गई? अगर आप पर्मीशन देंगे, तो चौथे को मिला लूँगी, ऐसा कहना चाहती हूँ. क्या चौथे को? कौन है वो? एक लड़का. एक लड़का है? हाँ, लड़का है क्या रही है? यह क्या क्या रही हूँ तुम? मुझे… अच्छा. मुझे प्यार करना चाहिए, ऐसा लग रहा है. आप दोनों मुझे पर्मीशन देंगे, न? अच्छा. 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 आप दोनों सोच लेजे, आप अपना समय लेजे. आप अच्छा. हम्च्छा. अच्छा. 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 झाल झाल क्या हुआ जी आप ऐसे चुपके बैठे बच्चे कितनी भी बड़े हो जाए लेकिन वो हमारे लिए छोटे ही होते ये प्यार और शादी की बात जबाती है ना तब पता चलता है कि वो बड़े हो गए शांती दुनिया में ऐसा कोई भी बच्चा नहीं होगा जो ये कह कि मुझे प्यार करना है पर्मिशन चाहिए ऐसा सिर्फ हमारी बेटी दीपू ही कह सकती है और ऐसे माबाब भी सिर्फ हमी होंगे हमारी बेटी हमें इतना मानती है इसका मतलब अहां जी दुनिया में कितने बच्चे हैं जो अपने प्यार के मारे में अपने माबाब को बताय बिना ही सब कर लेते हैं और एक हमारी बेटी है, इतनी सालों बाद और इतने प्यार से उसने अपने प्यार के बारे में हम दोनों को सब कुछ बता दिया वो हमारी बेटी है, उसका हम पर प्यार और भरोसा दोनों है ऐसी बात है, तो हाँ है ना? हाँ, हाँ, हाँ इसका मतलब ना है यही बात तो मुझे भी समझ में नहीं आ रही येस कहूं या नो कहूं वो कौन है हम जानते भी नहीं हां कहने पर कल क्या होगा इस बात का हमें डर है और ना कहने से दीपू इसे दिल से ना लगा ले मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है सुनिये जी दीपू को उस लड़के पर विश्वास भरोसा प्यार होगा यह सब होने के बाद ही उसने हमसे परमिशन मांगी होगी ऐसी बात है तो हम उसे बुलाते हैं पर अगर बुलाने के बाद वो लड़का हमें पसंद नहीं आये तो फिर भी वो उसी को पसंद करेगी जिसे हम पसंद करेंगे वो हमारी बीटी है हमेशा सही फैसला लेगी आपनों कॉलेज किस लिए आती हो पढ़ाई कर ले ऐसी बात है तो लाइबरेरी जाकर थोड़ा सा पढ़ लो ना ओ दीपा मुझे तुमसे थोड़ी बात कर दिया है थांक यू गर्स मैंने आई लव यू कहा और तुमने पुछा तुम सच कह रहे हो क्या उसके बाद तुम कुछ बोली ही नहीं कोई बात नहीं रहने दो अगर मुझे नहीं कहोगी तो आखों से तो कह सकती हो मेरी आखे कुछ नहीं कहती आखों का इशाराई जुबान होती है और मन के लिए हां तुम लड़किया ना प्यार में बड़ी खिलाडी होती हो हां कहने के लिए हजारों नाटक करती हो तब तक जब तक हम लड़के खुदी तुम्हारे पीछे घूमकर अपने प्यार का इजहार नहीं करवा लेते यह कैसा न्याय है बता पापरे अरे क्या वह मेरे होटी ह कौन है वो देखो इस तरफ ही आ रहे है ओ अच्छा वो तुम उन्हें जानते हो नहीं अभी में उसे जान पेचान किलों सौर नमस्ते श्री निवाज जी सौरी आयम रंगनाग अरे बस आपकी पोजिशन में थोड़ा फार्ग है सब कुछ ठीक है ना फिप्टी फिप्टी तुम कैसे हो अच्छा हूं सर लेकिन अभी मुझे थोड़ा सा रिजल्ट का टेंशन है रिजल्ट का कौन सा एक्जाम है जो मुझे पता नहीं है तो भीर लव एक्जाम में बहुत टेंशन होती है बट आल दा बैश तैंक्यू सर ओके तुम्हें जरा भी अकल नहीं है क्या क्या समझते एक लड़का एक लड़की दोनों बात कर रहे हैं लेकिन तुम यह सब को छुपा रही हो मतलब तुम्हें मुझसे प्यार है ना काना तैयार है ना हाँ बेटा सब कुछ रेडी है बॉट पर अब भाई बाई हाई हाई आपने दीपो को देखा हमसे प्रणप प्रणाओ कि आप सुनिय जी आपने दीपो को देखा हमसे परमिशन मांगने के बाद उसके बारे में बात ही नहीं कर रही है कितनी नॉर्मल हो गई है यह उसने सब कुछ हम पर छोड़ दिया है उसने हमारे उपर छोड़ दिया है तो हम जुप रह सकते हैं क्या जाकर पुछताज कीजिये ना लेकिन हमें पता तो हो कि वो लड़का है कौन ऐसे घर बैटने से थोड़ी पता चलेगा कॉले जाकर पता लगाए ना आप तो मैं उसका पीछा करूँ नई ये ठीक नहीं होगा उसे पता चला कि हम उसे फॉलो कर रहे हैं तो उसे इंसल्ट फील होगा नई नई ये मुझसे नहीं होगा क्या जी पांच रुपे की पैन करीदें से पहले आप चेक करते हैं कि चल रही है या नहीं ये तो हमारी बेट ये कम से कम ये तो देखकर आई है कि वो लड़का है कौन उसकी बाद हम उसकी बारे में बात करेंगे ये ठीक होगा हाँ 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 क्या हुआ जी पता नहीं क्यों मेरा मन नहीं मान रहा है हाँ ठीक है रहने दीचे हाँ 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 दीपा तुम्हारे पास वाइट चूड़ीदा रहे गया पर क्यों अरे है के नहीं बोलो ना पहले बताओ क्यों अब आपरे कल रात मैंने एक सुन्दर सा सपना देखा ठंडी हवाएं चल रही थी पेड़ पौधे सभी मदमस्त हवा में घूम रहे थे और पूरे रास्ते में कोहरा चाया हुआ था और उस रास्ते पर तुम वाइट कलर का चूड़ीदार पहन कर लंबे खोले बालों में मेरे पास दोड़ते हुए आ रही थी दोड़ते हुए आ रही थी इसी तरह स्माइल देती हुए मुझे देखते हुए कार्टेक I love you कहते हुए कहने के लिए लेकिन वहाँ मैं तुम् सौलब उसी टेंशन में चलती ही रहती हुए और मैं एक नदी के किनारे बैठा मिलता हुँ तुम्हें तुम्हें मेरे कान में फोन लगाया था मुझे देखते ही तुम मेरे करीब आ जाती हुआ है जोर-जोर से हाफते हुए कार्टेक I love you ऐसा मैंने कहा क्या है नहीं यार ऐसा क्यों तब तक मेरी यांक ही खुल गी सपने में भी तुम्हारी इच्छा पूरी नहीं हुई ना अभी तो मैं तुम्हें सामने बैठ गया हुँ ना तो अभी तो बोल सकती हो ना I love you अए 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 अगी तो बोल दो हाई अंकल गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग कैसे हो अंकल मैं बिल्कुल छीख हूं आये ना अंकल ड्रॉप कर देता हूं नहीं तुम जाओ बेवजे परेशान ही नहीं होगी आप बैट जाहिए नहीं तुम जाओ मैं चला जाता हूं प्लीज अंकल हाँ होके चलो अंकल ऐसा लगता है आप अपनी गाड़ी को भूल नहीं पाएंगे मार्केट में और भी तो कई नई गाड़ियां आई है नहीं बेटा मुझे स्कूटर के अलावा कोई गाड़ी पसंद नहीं आती प्यार है तुम्हारे सिवा किसी और के बारे बड़े खुश नजर आ रहे हो अंकल एक लड़का कब खुश होता है जरा बताईए मुझे तो नहीं पता जरा सोच कर बताईए ना अंकल सोचो कोई अच्छा सा काम मिल जाए मन चाहा पैसा मिल जाए अरे जरा सोच कर नहीं आ रहा तुम्हें बता दो लव अंकल लाव अंकल हाँ आपने कभी किसी से प्यार किया है हां अब भगवान के लिए बुरा मत मानी हैं का अंकल अगर आपको बुरा लग गया हो तो आएं सो सौरी हैं मैंने ऐसी मजाख में पूछ लिए अरे नहीं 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 आएं तो भी निएसे गुमसुम की हो कुछ बोलिये ना अंकल बेटी का बाप ना तब तो प्राब्लम तो होगी ना अंकल गैरेंटेट चाहे बेटा हो या बेटी माबाप कभी भी प्राब्लम नहीं होते हां बिल्कुल आप बिल्कुल सही कह रहे हो लेकिन इस दुनिया में कई इसे माबाप हैं जो लड़की को बोच समझते हैं उन्हें इस बात के चिंता खाई जाती है कि जितनी जल्दी हो सके अपनी बेटी की शादी कर दो और उसे घर से निकाल दो लेकिन आप तो बहुत ही अच्छे इंसान हो फिर भी आप इतने गुमसुम की हो बात क्या है बता मेरी बेटी को है अ आपकी बेटी को अंकल करों दो कि अगा दिद्ट कि अग्ट कि अग्विव in नमस्ते अब अपनी बीटी से मिलने आये क्या उसी लिए अग्ट सब्सक्राइब कर देते थो हाई मैडम कल आजाना हां सर कल आता हूं हम लड़कों की भाषा में अगर लड़कियां चुप रहे तो उसका मतलब होता है ग्रीन सिगनल करेक्ट कह रहा हूं ना तुम समझ रही हो ना अरे बोलो ना क्या हुआ मैडम चुप क्यों हो ए प्यार तो नगर पालीगा पानी या ब की बज़े तुम तो टेस्ट मैच की तरह बस टुकर टुकर बॉल को खेलती जा रही हो एई आप तो 50 ओवर के मैच के जगा 20 ओवर के मैच होने लगे हैं तो कुछ तो बोलो यार बोलो तो देखो मैं सच कह रहा हूं अभी तक मैं किसी के पीछे बड़ा नहीं था और नाही अभी तक किसी को प्रबूस किया मेरी मा के बाद तुम वह दूसरी ओरत हो जिसे मैंने प्यार किया है जिन्दगी में हर किसी को एक ही बार प्यार होता है और जन्मों जन्मों तक पहला प्यार ही साथ रहता है मैं अभी kई लोगों को समझाए करता था कि यह प्यार व्यार में क्या रखा है यह सब फालतू की चीज़ है लेकिन अब पता चला कि यह कुतना लॉजिकल होता इलॉजिकल चीज़ को लॉजिकल तुमने करके बताया तो इसका मतलब तुम उन से प्यार करती हो दिया जलाने के लिए तेल की जुरूत होती है तो प्यार करने के लिए दिल की जुरूत होती है और हर चीज की एक लिमिट होनी चाहिए बस सिर्फ दो दिना तुम नजरों से शर्माते हुए गालों पर लाली लगाये हुए मेरे पास भागते हुए आओगी तुम्हारी गरम-गरम सांसे मेरी सांसों से मिल जाएंगे और तुम कहोगी कार्थी का लाव यह हो और अगर नहीं बुला तो ये कॉलेज, बस्टॉप, नदी, ये गाउ सब के सब यहीं रहेंगे लेकिन मैं यहाँ पर नहीं रहूँगा तो चलता हूँ बाओ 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 कार्थी अंकल आप यहाँ जिस काम के ले गए थे हो गया कौन है वो लर्गी तो आपने देख लिया यह वही लड़की है जिससे मैं बहुत प्यार करता हूँ अंकल और वो भी तुमसे प्यार करती है नहीं क्यों अरे प्रपोस किये हुए पांच दिन हो गया है इस हिल स्टेशन में सब ही सिगनल मिल गया है लेकिन उसका सिगनल अभी तक नहीं अंकल यह थोड़ी से ठीली लगती है लेकिन कोई बात नहीं है एड़ेस्ट हो जाएगा वो लड़की मुझसे ना बहुत ज्यादा प्यार करती है अंकल लेकिन कहने में बहुत ज्यादा देर कर रही है बड़ा एर्यली लभार लड़की सुशील है अंकल आपके कितनी बीटिया है ऐसी कोई बात नहीं है तुम उसके माबाप को जानते हो जानता हूँ क्या बोल रहे हो मैंने देखा है देखा है? कहां पर? उसकी आँखों में देखा है उसकी बातों में देखा है उसकी चाल चलन में देखा है अगर उसके माबाप न माने तो क्या करोगे? आप ही कोई आड़े दीजिए न अंकल हम? हमाँ आप है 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 जलो आजाओ, जलो जलो जलो, क्या बात है, आज सब के सब टाइम पर आ गए रोज रोज लेट आने पे हमें हमारी फेडरेट सीन नहीं मिल पाती है ना कर दोन अदंग टेस वस प्रवान सी हिलरिगो पाती है है वाओ य कल्भा खिए, नहीं है लेटे नहीं मिलो स्या चाहिए कर दो तुमने मुझे प्यार तो पहले ही हो चुका था बस बोलने में थोड़ा टाइम लगगया वो बस्टॉप पे, नदी किनारे, वो कॉलिज में, तुम्हें वहां हमेशा रहना चाहिए। तुम्ने तो पर्मनेंटली मुझे इस गाउं में रख दिया। अंकल! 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 क्या हुआ कार्थिक? लड़की मान गई किया। तुम्हें मिल गया क्या? ग्रीन सिगनल! येस! वो वान गया! येस! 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 वहाँपरे! वहाँपरे! अंकल! इस गाउं में बात करने के लिए आप उच्छे दोस्त मिल गए। ये अंकल! अरे! अंकल! ये कौन है? श्रीमती जी है मेरी! नमस्ते अंटी! ये खुशी हो लिए तो सॉरी! बुरा नहीं मानेंगी! हमारी भी लव मैरीज है! हम तुम्हारी फेलिंग समझ सकते हैं यार! येस! येस! एक मिनट! ओके, लड़की तु मान गही है! उसके घरवालों का क्या होगा? अंकल, लड़की तु मान गही है! अगर घरवाले नहीं भी मालेगे ना, तो उठा कर ले जाओंगा! घरवालों को मारो गोली! कौनसी, बड़ी वाली या छोटी वाली? अंकल, कॉमेडिया! हलो, मेरी पाँ सुनो! अंकल, आप तो इसी गाओं के रहने वाले हो ना, तो आप कहीं उसके मम्मी डाड़ी को ना बता तो इसलिए बैचारी डर रही है, और कुछ नहीं है! अरे कोई बात नहीं, अंकल जान पेचनक है, बहुत ही क्लोस है मेरे फ्रेंड है, चाहो तो मेरे साथ तुम्हारे घर पर तुम्हारा हाथ मंगने के लिए भी आ सकते हैं, क्यों अंकल? अंकल, उसे ना एक तरकाब, डर है डर, डर रही है बैचारी, शर्मीर है ना? ए बुद्धू, वो मेरे पापा है! तुम्हारे पापा है क्या? पापा? कार्दिक, कार्दिक, उठो ना, यह क्या? अंकल, क्या कर रहे हो तुम्हारे? अंकल, यह आपके बेटी है? हमारी यह बेटी है, हम दोनों ने जब इसे परमिशन दिया तभी इसने तुम्हें हाखाए अंकल, तैंक, तैंक्स अंकल सब्सक्राइए मैंने बहुत कुछ बोल दिया आपके साथ मिलकर हाँ आजकल के लड़के ना जाने क्या क्या देखते हैं लेकिन तुमने इसके माबाप को देखा यह हमें बहुत अच्छा लगा मैं उसी समय राजी हो गया था हेलो हीरो हाँ क्या करें अब तुम्हें किसी को भी गोली बारनी की ज़रूरत नहीं है अरे क्या अंकल आप जाओ अंकल मुझे एक डाउट है डाउट कैसा सबके घर के सामने बोर्ड पर लिखा होता है कि कुत्तों से बच कर रहना लेकिन यह आपके घर के सामने ऐसा बोर्ड क्यों लिखा हुआ है कोई यही सवाल करता है दरसल यह एक बहुत ही लंबी कहानी है जब मैं इस गाओं में पहली बार आया था ना यहां मेरी जान पहचान के एक आदमी रहते थे और वो लोगों की साहता करने में हमेशा आगे रहते थे हाँ एक बार वो मेरे घर पर आये उन्होंने कहा तुम्हारा घर बहुत एकांत में है कभी भी चोरी हो सकती है दर्वाजे पर बोर्ड लगा दो कि घर में कुट्ता है मैंने कहा घर में चोरी लाइक कुछ है ही नहीं फिर वो अगले दिन एक बोर्ड खुद लेकर आये और जानते हूँ उस पर क्या लिखा था इस घर में रहने वाले लोग बहुत ही प्यार भरे इंसान हैं जो हर किसी पर भरुसा करते हैं मैं सच कह रहा हूँ ये बोर्ड उनी का लिखवाया है अंकल कहीं मैंने कुछ गलत तो नहीं बोल दिया न अरे क्या हुआ मैं आपकी बेटी के प्यार के सामने खुद को बहुत ही छोटा समझ रहा हूँ नहीं नहीं तुम छोटे नहीं हो तुमने इसका दिल जीत लिया हाई डाड कैसे हो बेटा आइम रॉकिंग डाड और लव स्टोरी कैसी चल रही है सूपर डूपर हिट डाड उसके ममी पापा भी मान गए है कंग्राचुलेशन्स माइ सन आइम रेली हैपी तुम कितने खुश हो यह मुझे फोन पर ही पता चल रहा है इस सब की वज़ा वो लड़की है ना आफकोर्स डाड वही है शी इस सो इंस्पाइरिंग तुमने उसके अंदर ऐसा क्या देख लिया कि तुम इतना इंस्पाइर हो गए मैने उसमें मा को देखा वो बिलकुल मा की तरही है तब तो हम दोनों लखी हुए मा का पिंड़दान करने गए थे इसलिए तुमारी मा मिल गई दीपू क्या हो अजी अरे हमारी स्कूटर क्या हो पापा दीपू यहां तो आओ इसे देख रहे हो स्कूटर अरे देखो तो पर इसे लेकर को रहा है अरे अ अ अरे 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 सारी चीज़े डबल हो जाएंगी और तुमसे भी ज्यादा मुझे तुम्हारे मम्मी पापा ज्यादा पसंद आ गए मैं लख्य हो कि तुम मुझे मिले शायद मैंने कोई अच्छे करम की हैं जब तुम जैसी लड़की मुझे मिल गई जब भी कोई प्रेमी मिलते हैं तो वो अपने प्यार के बारे में फ्यूचर के बारे में अपने बारे में बाते हैं लेकिन तुम हमेशा अपने माबाप के बारे में बात करती हैं सिर्फ मेरी फैमिली के बारे में बाते करोगे तुम अपनी फैमिली के बारे में बताओ मेरी फैमिली में सिर्फ मेरे पापा है और मेरी मा यहां है तुम्हारे पापा ने तुम्हें बहुत ही लाट प्यार से पाला है ना प्यार से पाला यह कहना थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन उन्होंने कभी नहीं चाहा कि मैं हार जाओं हमेशा मेरे सुक दुख में उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया है मेरा हाल भी ऐसा ही है मैं तुम्हारे साथ रहूँगा तो हारने का सवाल ही पैदा नहीं है तुम्हारे पापा ने मेरे बार में कुछ नहीं पूछा पूछा था कि उस लड़की में ऐसा क्या खा से जो तुम्हें पसंद आगे फिर तुमने उन्हें क्या बताया मैंने कहा मैंने तुम्हें अपनी माँ को देखा हरुछ यह खर माँ आई मैं हुछ क्या है पापा जाग जाएंगे मैंने को आने माँ वाली जाओ, जा तुम्हो आए.. तुम्हण आती हू पजिव सब जाग जाएंगे क्या है चलो चलते कहां चलो ना क्या हुआ दिप्पू Happy birthday to you तो मुझसे बहुत प्यार करते हो कितना इतना इतना है यह दिल भी तो इस मुठीत नहीं होता है अगर मैं मर जाऊं तो तुम क्या करोगे हां रोओंगा उसके बाद उसके बाद चुप हो जाऊंगा उसके बाद उसके बाद अपने जिन्दगी हमेशा की तरह गोज़रूँगा लेकिन जब तक जीऊंगा अपने प्यार को जिन्दा रखूंगा ऐसी बाते तुम्हें किस ने सिखाई तुमने हाँ मैंने तुम्हारे प्यार ने अच्छा अगर मैं मर जाओं तो तुम क्या करोगी तुम्हारी तरह तो मैं नहीं जी पाऊंगी सीधे तुम्हारे पीछे आ जाऊंगी प्यार का मतलब होता है जान और जान ही चली जाए तो ऐसा मत कहो जब मैं छोटा था तभी अपनी माँ को खो दिया था तुम वो लड़की हूँ जिससे मैं प्यार करता हूँ और जब तुम मुझे नदी के सामने मिली और तुमने मेरे कानों में कमल का फूल लगाया था तभी मेरे जीवन में फूल खिल गिया था मेरी जिंदेगी में ये सब कुछ होगा इसके मैंने कभी कलपना भी नहीं की थी सपने में ये गाओं तुम तुम्हारे पापा माँ वो बच्चे वाँ स्वर्ग इसे ही तो कहते होंगे उस भगवान को मैं कितना भी थांक्स कह दूँ कि कम होगा मैं तुम्हारी गोद में सोना चाहता हूँ कि हुम पाप से ऐंक्स हे भगवार इनका प्यार ऐसे ही बना रहे है इस जगत में अत्यांत संतोशी व्यक्ति अगर कोई है तो वो आपका बेटा है हाँ सर, जबसे कार्तिक यहां आकर रह रह रहा है जीवन ही सार्थक हो गया है मेरा बेटा जहां भी रहता है हसी खुषी भी वहां रहती है और शान टी भी हाई कार्तिक डाइध वो brass looking great कार्तिक thank you dad you're looking sexy hey यह, रही, what a pleasant surprise, Dad तुमने अपने प्यार के बारे में मुझे surprise दिया और मैं अपनी बहू से मिलकर उसे surprise दोँगा कार्टिक, मेरी होने वाली बहू से कब मिलवाउगे मुझे? कल ही मिलवाउंगा शोर अंकल, कार्टिक यह मेरे डैड zrob, नमस्ते नमस्कार आये सर, आये, आये न, आये बैठिए सर बैठो शांती आ रही हो मेरी पत्नी नमस्कार मेरे डैड है कौफी लेकर आओ क्या लेंगे बताए कौफी जूस सब बात में भी हो सकता है पहले मेरी बहु को दिखाईए ठीक, जाओ दीपू, कार्थी के पापा आए हुए चलिए से तयार हो जा मेरी बेटी को देखने से पहले ही आप उसे बहु कह रहे हैं ये हमारा सोभाग्य है उन्ने का काम मैंने नहीं किया इसने किया आपके दर्वाजे का बोर्ट देखने से ही पताच होता है कि आपकी फैमिली कैसी है आपका दिल बहुत बड़ा है क्या बात है बेटा जैसा तुमने कहा था बिलकुल तुम्हारी मा की तरह है तुम ग्रेट हो बेटी तुमने दौडने वाले घोड़े को पकड़कर बान दिया यू आर फेंटास्टिक इस तरह का खाना खाए बहुत दिन हो गए आप इसी गाउं में पैदा हुए थे और पले बड़े भी अरे नहीं नहीं सर मैसूर में गाउं है सोमनाथपूर मैं वहीं का हूँ मैसूर के सोमनाथपूर के हैं आप जी सर वहाँ पर आप किसके बेटे हैं पटेल चंदरप्पा का बेटा हूं तो आप पटेल चंदरप्पा के बेटे हैं सर आप उन्हें जानते हैं क्या नहीं कहीं तो उनका नाम सुना है अब मैं चलता हूँ अब ये सर थैंक्स जी बागी बाते कल कर लेंगे कल आप मुझसे मिलिए ठीक है सर शे नमस्ति चलिए आईए चलता हूँ ठीक है बेटा शादी की बात करने कले बहुत दूर तक चले आये क्या उम्मीद लेकर आये हो कोई बात जबान ज़रूरी है उम्मीदे नहीं तुमने अपने घर पर जो बोर्ड लगाया है क्या लिखाया उस पर? प्यार और प्यार विश्वास और भरोसा कोई मत तोड़ना इट्स वरी नाइस बहुत अच्छा है ना किसी को जीने दो उनके सपने उनकी उम्मीदे उनका सर्वनाश करके भीक मांगने पर मजबूर करने वाले और ऐसा बोर्ड लगाने वाले इसे देखकर हसना चाहिए या रोना चाहिए समझ में नहीं आ रहा एए पहले उसे वहां से उखाड फेको ऐसी बातों वाला बोर्ड लगाने के लिए योगिता भी होनी चाहिए सर ये आप क्या कह रहे हैं मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा सच क्या है पता है तुम्हें चालीस साल पहले रमना किर्चना नमस्कार आप यहां आए खुशी होई आई अंदर आए चलिए दीदी लड़की के बगल में वो कौन बैठा हुआ है सुना है वो लड़की का भाई है अरे भाई नहीं है बेटा है अच्छा जब उसके माँ बाप कुजर गये थे तब वो उस लड़के को लेकर अपने गाउँ आई थी मैंने ऐसा गाउँ वालों से सुना है देखो तो पकेल के खर में कितनी लंबी हात भारी है सही का कैसे कैसे लोग है यहां पर देखो तो जो नहीं करना चाहिए वो सब करके अवे मंगल सूत्र पहिंने चली है दोस्त लोगों को न्याय दिलाने वाला पटेल अपनी बहू बेकी के साथ हैं पर रहा है उसके दिमाग में क्या चल रहा है जरूर उस लड़की का उनसे कोई लेना देना होगा तब ही तो वो से अपने घर की बभू बना रहे हैं वैसे भी पहले से ही उसके पास एक बच्चा है पता नहीं घर के नसीब में क्या लिखा है कि अगा कि अगा हुआ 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 है हुआ हुआ है पटेल जी पटेल जी पटेल जी यह आप क्या कर रहे हैं यह सु क्या है पहँ बेज़त इंसान क्या समझ रखाए तुमने मुझे तुम्हें क्या लगता है कि मेरी मान मर्यादा नहीं है ऐसी कुल्टा को मेरे घर की मेरे घर की बहु बनाने जा रहे थे तुम है तुम दोनों का यह अवतार देखकर औरे काउं में तुम लोगों की बाते हो रही है मालिक मालिक यह मेरी बहन है बहन चासी है हाँ बहन की तरह पर बहन तो नहीं है न यह गाओं के सामने भाई बेन होने का नाटक कर रहे हो और गाओंवालों की जाते ही थू है तुम्हारी ऐसी जिन्दगी पर हुँँँ जल रहे हुँँँ पाठल्साम मेरे बहन बहुत अच्छी पाठल्साम मेरे बेहन इतनी बूरी नहीं यह बिरसाम के पहर पकड़ता हुँँ हैणीउ थित्य थै pi het lighting देदे, देदे देखकर ऐसा लगा कि मैं हार गया मैं किसी भी वज़े से कभी भी नहीं हार सकता हूँ जिन्हों ने उस वक्त मेरे घर में आग लगाई आज उसी के घर की बेटी मेरे घर में दिया जलाने वाली है और उसका बाप रिष्टदार बनेगा तुप तुम जैसे नीच लोगों के घर से मेरी बहू मेरे घर आएगी ये मैं मन्जूर नहीं कर सकता इस जनम में ये नहीं हो पाएगा सर, सर, सर ऐसा मत कहिए सर, ऐसा मत कहिए मैंने उस वक्त गुष्से में आकर सब कुछ हाग के हवाले कर दिया था सर, मानता हूँ की उस समय मेरी गलती थी पर इसमें बच्चों की क्या गलती है आज आप बीती बातों को अपने दिल पर लेकर इन दोनों मासूम बच्चों को जुदा मत कीजे, सर सर, सर वह दोनों दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, सर इनके प्यार को अपना लीजे सर। दिमाग खराब है। यो ब्लडी सेंटिमेंटल फूल तुम्हारे लिए तुम्हारा प्यार बड़ा है तो मेरे लिए मेरा दर्द और घुस्सा उससे भी बड़ा है। मेरा बेटा तुम्हारी बेटी में अपनी मां को देखता है सिर्फ इसी वज़ा से मैं तुम्हारे दर्वाजे तक गया अगर मेरा बेटा मेरी बात नहीं मानेगा और अगर उसके लिए उसका प्यार पड़ा है तो वो भी देख लूँगा सर ऐसा कुछ भी मत कीजिये सर सिर्फ मुझे बताए सर अब आप मुझे बताए मुझे क्या करना है सर हमारे बच्चों को अच्छे से रहना चाहिए तुम्हारी बेटी को भी अच्छे से रहना चाहिए ना, हाँ अगर तुम्हारी बेटी मेरे घर में पैर रखेगी तो उसी पल से तुम दोनों को अपनी बेटी को भूलना होगा पूरी जिंदगी मिल नहीं पाओगे उससे पहले तुम मेरी बात सुरो इसी शर्त पर तुम्हारी बेटी मेरी बहु बनेगी नहीं तो मेरे जीते जीत तुम्हारी बेटी मेरे घर की बहू कभी नहीं बनेगी पर ये कैसे हो सकता है सर केसाइड कर लो समझे सर 순त दुम्हारी बेटी मेरे पर दुम्हारी बनेगी आप आगे लीची इतनी ख़पराए हुए क्यों लग रहे हैं? क्या हुआ आपको? शादी की बात करने गए थे ना? बात अच्छे से हो गई क्या? आप दोनों की बात तो काफी ज्यादा देर तक चल गई ऐसा लगता है उनकी डिमांड बहुत ज्यादा है उन्होंने कुछ ज्यादा ही तहेच मांग लिया क्या? मुझे पता है जी, उस इंसान को देखते ही मुझे समझ में आक्या वो बहुत अच्छे इंसान है कहते हैं ना सोने का घड़ा कभी काला नहीं पड़ता अब वैसे शादी की तारीख क्या तै हुई है? दिपू कहा है? वो तो सो गई, आपको पता है अभी अभी हम दोनों शादी की ही बातें कर रहे थे प्यार करने वालों को शादी की अलगी खुशी मिलती है इतनी प्यारी बेटी जो है आखिर उसकी मा हो ना मुझे बहुत खुशी हो रही है जी और नहीं तो क्या? उसकी शादी हो जाएगी उसके बाद हम उसे सिर्फ सपनों में देख पाएंगे खुशी हो जाएगी झाल झाल मुझे पता है आप उसके मेना जी नहीं सकते ना शादी उने के बाद नेटी घर से पिताब हो जाएगी इस पाद नदर तुम मुझे भी हो रहा है जी बहुत रोने का मन कर रहा है अगर मैं रोंगी तुम आप भी रो पड़ेंगे ना इसलिए रोने हैं तीपु तीपु इसक के मैं रहेंगी हों तुम मत रोंगा नहीं रोंगा बिल्कुर मत रोंगा नहीं रोंगा मुझे पता है, मैं शादी करके चली जाओंगी, तो हर दिन ऐसे ही होगा, अगर ऐसी बात है, तो मुझे शादी ही नहीं करनी है, एए, एए, दीपु, ऐसा नहीं कहते बेटा, पागल हो गई है, कैसी बातें कर रही है, तकलिफ तो होगी ही न, देख बेटी, जब तु यहां से विदा होकर जाएगी न, तो हम दोनों का दिल तो रोएगा न, आसू तो बहेंगे ही, बेटी तु, यहां से जब अपने ससुराल जाएगी, तो रोना आएगा, ऐसा सब के साथ होता है, पर कुछ दिनों बाद ही, जब तु इस घर में नन्ही सी बच्ची लेकर आएगी, तो हमारी खुशी, शान्ती, सब कुछ इस घर में दुबारा वापस आजाएगा, यकीन रख बेटी, और सुन, जब तु यहां से जाएगी, तो मैं और तेरी मा, हम दोनों ही तेरी सारी चीज़ें, तेरे खिलोने, साइकल, किताबें, हम उन सब की साफसफाई करके तेरी र देना होगा, तुम लोग ये प्लैन, वो प्लैन, ऐसा करके फैमिली प्लैन मन करना, क्या पापा? कार्थिक, इसी जगह पे मेरे ममी पापा की शादी हुए थी, अच्छा, उन्होंने यहां मननत का धागा बांधा था, तब जाके मैं पैदा हुई मतलब, यहां पर धागा बांध कर कोई भी मननत मांग सकते हैं? तुमने भी कोई मननत मांगी हैं? मैंने तो कोई धागा नहीं बांधा, लेकिन उस दिन पानी में, हल्दी, कुमकुम, मंगल सुत्र एक पत्टे पे बेहते हुए آया, कुमकुम का मैंने ठीका लगा लिया, और फूलों को अपने बालों में सजा लिया, और उस मंगल सुत्र को मैंने यहां बान दिया वो सब चीज़े पानी में बहाने वाला कौन था पता है? मुझे नहीं पता वो मैं ही हूँ हर साल अपनी मां की बर्सी पर मैं यह सब नदी में बहाता हूँ यही मंगल सुत्र तुम मुझे पहनाओगे एर निया रिटाज़ आई को, से घ॥े, से बाहा राझे मैंने बोला ना मैं बतांबा, अंकल, अंकल, नो, मा, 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 शांती, तुम हमेशा मेरे पीछे चिपचाप चलियाती हो, कहां जा रहे कभी पूछती नहीं, इतने सालों से नहीं पूछा, तो आज की पूछूंगी, मुझे पता है, कि आज हम दोनों यहां क्यूं आये हैं, हमारे सारे सपने, इतनी जल्दी पूरी हो जाएंगे, हम दोनों ने ऐसा, कभी नहीं सोचा था, भगवान कभी हमारा साथ जोड़ा है एना जी हमारी दीपू को इतनी सारी खुश्या मिल रही है मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा क्या हुआ जी आप ऐसे गुमसम क्यों खड़े हों हमारी दीपू की शादी होने के बाद वो हमें छोड़कर अपने पती के घर चली जाएगी इसी बात का दिखो रहा है आपको आज क्या हुआ है आपको शादी के लिए मान तो गहीं है हमारी दीपू की शादी होगी ना हाँ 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 दीपू की शादी होना या ना होना यह हमारे हाथों में है हमारे हाथों में है हमारी बेटी की शादी हाँ हम तो वस्त यहीं चाहते हैं कि हमारी बेटी अपने सस्राल में हमेशा हमेशा खुश रहे है बेटी का प्यार उसे हासिल हो और अगर हमारी द शाथी के घर में कदम रखना है तो कदम रखना है तो हम क्या कह रहे हैं हम जीवन भर अपनी बेटी को नहीं देख पाएंगे सिंदेगी भर हम हम अपनी बेटी को नहीं देख पाएंगे यह क्या है जी यह क्या के रहे हैं किसने कहाँ को ऐसा किसने कहाँ को ऐसा करतिक के बापा हां कार्थि की पापा ने उन्होंने क्यों कहा अपने के बहुत स्विकार करने पदने के उपने करने करने के भाद को सबला ऐसा कियो कहेंगे पता ओशन बताएजिए न मुझे, क्या संबंध है इसमें, क्या संबंध है, हाँ संबंध है, शान्थी उस शादी के अपमान की वज़े से, उसकी दीदी, उसी आग में जलकर मर गई उसी गुस्से में कार्ति के बापा, हमारी घर में आग लगा दी, और सब कुछ सौहा हो गया लेकिन उसमें मैं बच गया, उनके दिल में, पुरानी बातें अभी भी जो आलमुखी की जैसे दहट रही है वो हमारी बेटी हम से छीन कर, हमारी परिवार पर गुस्सा उतारना चाहते है, हम पर क्या गुजरेगी बदले की भावना में उन्हें कोई फर्क नहीं परता, और उनके दिल में माफी की भावना नहीं है उनका दिल पत्थर का बन चुका है, उनकी सिर्फ एक ही शर्त है, कि हम अपनी बेटी को जिन्दगी भर नहीं देख पाएंगे नहीं तो हम अपनी बेटी के दिल से कार्थिक को निकाल करते हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए लेकिन इसमें इसमें आपकी क्या गलती है और दीपु ने क्या किया है सुनिए एक काम करते हैं हम लोगों की नजरों से बचका कहीं दूर चले जाते हैं हम उससे दूर कैसे रह पाएंगे शांती हमारा दिल तो तड़पेगा ही ना नहीं तो हमारी दीपु ही कभी न कभी हमें धोड़ते हुए हमारे पास आ जाएगी और भगवान न करें अगर ऐसा हुआ तो उनके दिल में जो दर्ग और घुस्सा भरा पड़ा है ना वह ज्वाला मुखी बन जाएगा ना यह ठीक नहीं होगा हम अपनी बेटी के बिना रह लेंगे एक बात बताओं मैंने पहली बार तुम से पूछे बिना यह फैसला किया है तुम मेरे साथ आओगी ना यह कैसी बाते कर रहे हैं जो पूछ रहे हैं कि आंगी या नहीं आपके साथ कंदु से कंधा मिला कर आपके साथ जिंदगी बिताई है अब आज मैंने समयना कर दूंगी मैं सरूर आओंगी अपने परवाहर की गलती का खाम्याजा मैं भूगत रहूं वो तो ठीक है पर तुम्हें बिना कोई गलती की सजा मिल रहे है शांती क्या जी आपकी फैमिली मेरी फैमिली नहीं है और वैसे भी ऐसे बहुत से घटनाएं होती है जिसके जिसके बारे में हमें आम ही नहीं पता होता है तरुबार की गलतियों की सजा यह उस्ताफ खाम्याजा हमारे बच्चे क्यों भुगतेंगे समीर आमने जो भी लेने लिया है वो बिल्कुल सही होगा लेकिन लेकिन एक बात है लेकिन क्या आम आम दीपु और कार्टिक को पिना बताए उनसे दूप जारे है न तो कार्टिक और दीपु की आँखों में हमें अपना प्यार दिखा है देखो कार्टिक हमसे हमारी दीप तुको ज्यादा खुश रखेगा, रखेगा ना, तु मेरे साथ आओगी ना? तुको पापा का इस्कूटर यही है श्यादा खुश रखेगा, अच्छादा खुश रखेगा, मुझाना चालाएं हमनी जहां अपने प्यार को हासिल किया था हमने जीजिगे अपनी जिंदगी बिताई थी अब मैं तुम्हें इसे जगे पर तुम्हारे प्यार का क्या इनाम दे रहा हूं मैं खुद को माफ नहीं कर बारा है मुझ जैसा पती किसी और हो को ना मिले मैं बहुत पापी हूं शानती ऐसा मत कही जी बहुत से बुने की होंगे चुमजी आपकी जैसा जीवन साथी मिला है रोई मत रोई मत मुझे बहुत कर दो शानती जी जी रोई मत जो यमद जो यमद प्लीज मेरी एक इच्छा पूल करेंगे मैं आपसे एक कदम आके रहना चाहती हूं जी क्योंके मैं आके मैं आके रहना चाहती हूं रहना चाहती हुं । दूप एक में दूगा एक में दूगा है कारथे कंछे क्रतीक देपूrust कारतीक करतीक करतीक करfrontल देप्जीश करतीक तूगाय... करतीक करक अरहती बच्छा बन्हें? बढकत्त। बढ़ो! बढ़ो! बढ़ो बढ़ो Um प्यार का इंतिहान साल तर सांग लिया जाता रहा है और हमेशा प्रेमी ही कुर्वानी देते ही लेकिन ऐसा इतिहास में पहली बार हो रहा है कि जब माबाप अपने बच्चों के प्यार के लिए अपनी कुर्वानी थे इनका प्यार बेमिसाल है